तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका टेक्निकल वर्क यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आपके Switch Board में छः एम्पियर का सॉकेट लगा होता है, जिसमें आप छः एम्पियर का प्लग तो लगा लेंगे, बट जब आपको हीटर चलाना होता है या फिर कुछ ऐसा चलाना होता है जिसमें सोलह एम्पियर का प्लग लगा होता है तो आप उसको यूज़ नहीं कर पाते हैं, या फिर आपके घर में कोई पावर का Switch Board नहीं होता जिसकी वजह से आपको इस टाइप का सोलह एम्पियर का प्लग या फिर हीटर को लगाने में प्रॉब्लम आती है, यूज़ करने में प्रॉब्लम आती है। तो इस केस में आप इस छः एम्पियर के सॉकेट की जगह छः बाय सोलह एम्पियर का सॉकेट लगा सकते हैं, जिससे क्या है आप सोलह एम्पियर के प्लग को भी लगा सकते हैं और छः एम्पियर के प्लग को भी लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो सोलह एम्पियर का प्लग है आसानी से लग जाता है और इसी में हम छः एम्पियर के प्लग को भी आसानी से लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर इस टाइप से ये लग जाता है। तो इस केस में आप इस छः बाई सोलह एम्पियर के सॉकेट को लगा सकते हैं। तो चलिए इसे Change करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर जो Switch Board है इसको खोल लेते हैं। ऊपर वाले कवर को निकालने के लिए हमें क्या करना है, साइड में लॉक होते हैं, टेस्टर की सहायता से इस लॉक को हमें खोल देना। देखिए यहाँ पर इस टाइप से करना है, इससे क्या होगा, ये जो ऊपर वाला कवर है वो निकल जाता है। देखिए दोनों साइड से मैंने कर दिया, इसका ऊपर वाला कवर निकल गया। जितने भी स्क्रू लगे हैं इसको भी खोल लेते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने इसे भी खोल दिया है। अब यहाँ पर हम सॉकेट को देखते हैं। यहाँ पर जो सॉकेट है हमारा, इसमें दो वायर आपको कनेक्ट होती दिखाई दे रही है। यहाँ जो आपको पीली तार दिखाई दे रही है, ये यहाँ पर स्विच से होते हुए यहाँ पर सॉकेट में कनेक्ट हो रखी है, जिससे फेस सप्लाई मिलती है सॉकेट को। सबसे पहले आपको ये देख लेना है स्विच बंद होना चाहिए। देखिए यहाँ पर स्विच बंद है। इसके बाद इसके तार को निकालना है। इसी के साथ यहाँ पर जो ब्लैक वाली वायर आपको दिखाई दे रही है न्यूट्रल सप्लाई के लिए होती है, जो कि सॉकेट के पहले वाले टर्मिनल पर कनेक्ट हो रखी है। इस टाइप से कनेक्शन होते हैं। तो आपको क्या करना है, दोनों वायर को निकाल लेना है। जब भी आप Switch Board में इस टाइप का कोई काम कर रहे हैं तो आपको मेन से भी बंद कर लेना है ताकि आपको करंट ना लगे। और इसी के साथ आपको ये भी ध्यान देना है, जब छः एम्पियर की जगह छः बाय सोलह एम्पियर का सॉकेट लगाते हैं तो इसके अंदर जो वायर लगी होनी चाहिए वो कम से कम डेढ़ एम एम की होनी चाहिए, या फिर ढाई एम एम की हो तो और भी बेस्ट रहेगी, क्योंकि यहाँ पर हीटर के लोड की वजह से वायर जल सकती है। तो चलिए अब सॉकेट को Change करते हैं। यहाँ पर हमें सॉकेट को निकाल लेना है। यहाँ पर क्या होता है, लॉक लगा होता है, हमें क्या करना है, टेस्टर की सहायता से ऊपर या नीचे की साइड इस टाइप से लगाना है और ऊपर की तरफ कर देना है। तो ये क्या है, हमारा जो सॉकेट है निकल जाएगा इस टाइप से। इसी के साथ आपको ये भी ध्यान देना, अगर आप सॉकेट को Change कर रहे हैं तो जिस कंपनी का आपका Switch Board है उसी कंपनी का हमें सॉकेट भी लगाना है, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है लॉक सिस्टम होते हैं, अलग अलग लॉक होते हैं, फिर जल्दी लगते नहीं है। तो इस टाइप से देखिए यहाँ पर मैं इसको वापस जैसे मैंने निकाला था वैसे हमें इसे लगा देना है। देखिए इस टाइप से लग जाता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने छः बाई सोलह एम्पियर के सॉकेट को लगा दिया है। अब आपको यहाँ पर तीन टर्मिनल दिखाई दे रहे हैं, पहला वाला न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट करना है और लास्ट वाले पे हमें फेस सप्लाई कनेक्ट करना है और बीच वाला जो है वो अर्थिंग के लिए है। किसी किसी में ऊपर की तरफ भी होता है ये वाला पॉइंट। तो जैसे हमने पहले वायर निकाला था वैसे हमें लगा देना है। देखिए यहाँ पर पहले इस पीले वाले तार को लगा देते, पहले वाले इस टर्मिनल पर देखिए यहाँ पर फेस सप्लाई मिल जाएगी सॉकेट को। यहाँ पर जो ब्लैक वाले वायर है यहाँ पर अर्थिंग के लिए इसको भी हम लास्ट वाले टर्मिनल पर लगा देते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने इसको भी लगा दिया, इसको अच्छी तरह से टाइट कर देते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा फेस और न्यूट्रल सप्लाई है यहाँ पर इस सॉकेट में कनेक्ट हो गया और यहाँ पर बीच वाला अर्थिंग के लिए अगर अर्थिंग की वायर कनेक्ट हो तो आप लगा सकते हैं। और अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर इस Switch Board को फिक्स कर देते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने इसके स्क्रू को लगा दिया यहाँ पर, और इसी के साथ यहाँ पर मैंने इसके ऊपर वाले कवर को लगा दिया। अब इस सॉकेट में हम छः एम्पेयर के प्लग को भी लगा सकते हैं और सोलह एम्पेयर के प्लग को भी आसानी से लगा सकते हैं। और यहाँ पर जो हमारा Switch Board है काम कर रहा है नहीं कर रहा है, इसको चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर इसे चेक करने के लिए देखिए मैंने बल्ब होल्डर ले लिया है और यहाँ पर हम इसकी वायर को लगा लेते हैं और इसे चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर मैं लगा दिया। अब इसके स्विच को ऑन करते हैं तो देखिए यहाँ पर जो हमारा बल्ब जल गया, इसका मतलब हमारा ये सॉकेट वर्क कर रहा है। तो इस टाइप से आप छः एम्पेयर की जगह छः बाई सोलह एम्पेयर का सॉकेट लगा सकते हैं।
तो दोस्तों अगर आपको फिर भी इसे Change करने में प्रॉब्लम आई तो आप Comment करके पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना, इस Bell icon को प्रेस कर देना जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।